हम लोग किसी की मज़ाग नहीं उड़ा नहीं है मेकिन इंडिया की मज़ाग उड़ा रहे हैं ना मेकिन इंडिया की मज़ाग उड़ा रहे हैं ये मेकिन इंडिया देश के लिए हाँ सफल नहीं हुआ तो सफल होने के लिए क्या करना चाहिए सफल होने में क्या कमिया है उसकी चर्चा होनी चाहिए लेकिन मैं एक बात कहा है और मुझे लगता है जाने ऐसा क्यों है कि हम लोग अपने देश की इमेज ऐसे बनाते हैं जैसे हम भीक का कटोरान लेकर के निकले हो और जब हम खुद ऐसा कहते हैं तो दूसरे लोग यही बात और ज्यादा चिक्कर के कहते हैं और ज्यादा मजबूती से कहते हैं यह मैं नहीं कह रहा हूं सिर्मति इंद्रा गांधी कह रही है यह 1974 में इंद्रप्रस्त कालेज में आपने इंद्रा जी ने यह भाशन किया था और इसलिए यह भी बात है कि हम कोई भी नई योजना लाए नरी तरीके से लाएं तो कुछ लोगों को उमर तो बढ़ती हैं लेकिन समझ नहीं बढ़ती हैं तो समझने में बड़ी देर लेगा है कुछ लोगों का ऐसा रहता है और इसलिए चीजे समझने में बड़ा समझ जाता है कुछ लोग तो समय भी इतने के बाद भी चीजे समझ नहीं था और इसलिए अच्छा लागता है विरोध करें तो वो विरोध करना अपना तरीगा ढूंते रहते हैं